एक लंबे ब्रेक के बाद एक्ट्रेस anushka sharma एक बार फिर से कमर कसकर मैदान में उतर चुकी है। जी हाँ, anushka sharma ही बहुत प्रसिद्ध हैं फिल्म इंडस्ट्री में और उनका नाम ही काफी है, उन्हें काफी ज्यादा पसंद भी किया जाता है। वहीं इस बात की जानकारी हाल ही में रिलीज कर दी गई है कि फिल्म के फर्स्ट लुक में वो साथ ही दिखाई गई हैं और फिल्म में anushka sharma ने प्रसिद्ध महिला क्रिकेटर jhulan goswami का किरदार निभाया है। आपको बता दें कि anushka sharma की आखिरी फिल्म जीरो थी और जिसमें वो शाहरुख खान के अपोजिट नजर आई थी और ये फिल्म 2018 में ही रिलीज हुई थी। वहीं क्रिकेटर विराट कोहली से शादी के बाद ये एक्ट्रेस की पहली फिल्म है। 2017 में शादी के बाद आपको बता दें कि अनुष्का ने ही बॉलीवुड से ब्रेक लिया था और इसके बाद से ही anushka sharma की ये फिल्म OTT प्लेटफॉर्म नेटफ्लिक्स पर रिलीज की जाएगी। फिल्म के प्रोमो में ही अनुष्का क्रिकेटर jhulan goswami में किरदार में नजर आती हैं और बंगाली एक्ट्रेस में एक डायलॉग कहती हैं, जब जर्सी खुद के नाम पर नहीं तो फैन किसके नाम को फॉलो करेगा, किंतु चिंता करो ना, आज जर्सी पे अपना नाम बना लिया और कल अपना पहचान भी बना लेगा। मीडिया की माने तो महिला क्रिकेटर jhulan goswami एक फास्ट बॉलर रही हैं और उनके नाम इंटरनेशनल cricket में सबसे ज्यादा विकेट लेने का रिकॉर्ड इंटरनेशनल cricket के ही jhulan goswami के करियर साल 2002 और 2021 के बीच का था। खबरों की माने तो फिल्म chakda xpress की भी शूटिंग भारत समेत यूके में की जा-, जाएगी और इसको लेकर भी फिल्म को anushka sharma के production house clean slate films द्वारा प्रोड्यूस किया जा रहा है। और इससे पहले भी अनुष्का एन एच दस परी और पाताल लोक जैसी चर्चित वेब सीरीज को प्रोड्यूस कर चुकी हैं। बॉलीवुड के दबंग खान यानी कि सलमान खान फिल्म इंडस्ट्री के सबसे बड़े सितारों में से एक हैं, जो न केवल अपने काम के लिए बल्कि अपने फिटनेस के लिए भी जाने जाते हैं। लेकिन हाल ही में उनका एक अलग रूप देखकर उनके फैंस दंग से रह गए हैं। दरअसल सोशल मीडिया पर सलमान खान का एक वीडियो खूब तेजी से वायरल हो रहा है, जिसमें उनका अंदाज बिल्कुल अलग सा नजर आ रहा है। वीडियो में आप देख सकते हैं सलमान खान दबंग के गाने पर पांडे जी बजाय सीटी पर थिरकते दिख रहे हैं और वो ब्लैक कलर के आउटफिट में स्टेज पर बैंक डांसर्स के साथ ही अपने स्टेप्स मैच कर रहे हैं। उनका डांस मूव्स ऑन पॉइंट जरूर है, लेकिन वीडियो में उनका उभरा हुआ पेट कई सोशल मीडिया यूजर्स को हैरत में डाल रहा है। लोग उनकी बॉडी का जमकर मजाक भी उड़ा रहे हैं। एक यूजर ने लिखा है, अंकल का पेट बाहर आ गया। एक ने लिखा है, भाई के 8 पैक्स तो फैमिली पैक्स बन गए।
और कुछ लोग उनकी हालिया रिलीज फिल्म अंतिम द फाइनल ट्रुथ में ही उनके नकली पैक्स होने पर भी तंज कसते दिखाई दे रहे हैं। वहीं एक यूजर ने यह भी लिखा है कि सलमान को ट्रोल करते हुए उन्होंने साफ तौर पर लिख दिया, अब बी एस एक्स वाले ही उनके सिक्स पैक दिखाएंगे। और वैसे बताते चले कि सलमान खान का ये एक पुराना वीडियो है जो अब सोशल मीडिया पर खूब तेजी से वायरल हो रहा है। लोग इस वीडियो को सलमान का लेटेस्ट लुक समझ रहे हैं। हाल ही में एक्टर दबंग टूर के लिए रियाद गए हुए थे और इसी दौरान से डांस रिहर्सल का भी ये वीडियो इंटरनेट पर सभी का ध्यान अपनी ओर खींच रहा है। गौरतलब है कि सलमान खान हमेशा से अपनी फिटनेस को लेकर चर्चा में रहे हैं, लेकिन इस वीडियो से अपने फेवरेट एक्टर का ये हाल देखकर लोग काफी ज्यादा परेशान से हो गए हैं। टेलीविजन एक्ट्रेस श्रद्धा आर्या इन दिनों अपनी शादीशुदा लाइफ को एंजॉय कर रही हैं। श्रद्धा अक्सर पति राहुल नगल के साथ ही क्वालिटी टाइम अब स्पेंड करते हुए जरूर दिखाई दे जाती हैं और कई तस्वीरें और वीडियो भी शेयर करती हैं। हाल ही में उन्होंने अपने इंस्टाग्राम हैंडल पर एक वीडियो शेयर किया है जो कि पिछले दिनों मालदीव में हुए हनीमून मनाने का शूट किया गया था और इस वीडियो में श्रद्धा राहुल के साथ हनीमून पर क्वालिटी टाइम स्पेंड करती हुई दिखाई दे रही हैं। कभी दोनों पूल में नहाते हुए दिखाई दे रहे हैं तो कभी बीच किनारे में दौड़ते और घूमते हुए भी दिखाई दे रहे हैं। आपको बता दें कि श्रद्धा हनीमून के पलों को मिस कर रही हैं और उसका पता उनके कैप्शन से ही चलता है। श्रद्धा ने वीडियो शेयर करते हुए लिखा, हाँ क्या हम अच्छे समय को वापस ले आए। श्रद्धा हाथों में चूड़ा पहनी हुई दिखाई दे रही हैं, कभी बिकनी तो कभी और अलग ड्रेस में नजर आ रही हैं। आपको बता दें कि इससे पहले भी श्रद्धा ने हनीमून के दौरान ही कई वीडियो और फोटोज सोशल मीडिया पर शेयर किए थे, जिनमें उनका ग्लैमरस अंदाज काफी ज्यादा फैंस को पसंद आया था। और फिलहाल उनको फैंस तो पसंद करते ही हैं और काफी ज्यादा कमेंट्स भी करते हैं। उनकी पोस्ट हमेशा अक्सर देखी जाए तो वायरल हो ही जाती है। आपको बता दें कि इसके अलावा भी उन्होंने कई टीवी सीरियल्स में भी काम किया है। कॉमेडियन भारती सिंह प्रेग्नेंट है। उन्होंने पिछले दिनों एक वीडियो भी जारी करके ये खुशखबरी अपने फैंस के साथ शेयर की थी और बताया था कि अप्रैल 2022 तक उनके घर में नन्हा मेहमान आ जाएगा।
और इस बीच ही भारती ने एक नया फोटोशूट भी करवाया है, जिसकी तस्वीरें उन्होंने खुद सोशल मीडिया पर शेयर की है। भारती इस फोटोशूट में लाइट कलर की ड्रेस पहनी हुई दिखाई दे रही हैं, जिसमें वो काफी खूबसूरत भी लग रही हैं। बेबी बम्प के साथ ही भारती का प्रेगनेंसी ग्लो इन तस्वीरों में साफ नजर आ रहा है और फैंस तारीफ करते नहीं थक रहे हैं। भारती ने इन तस्वीरों के साथ कैप्शन में लिखा है, खुशियां सोचो और बहुत मजा आएगा। एक फैन ने उनकी तस्वीरों पर कमेंट करते हुए लिखा, क्यूट भारती, आपको ऑल the best. और एक अन्य फैन ने लिखा है, ब्यूटी क्वीन। भारती ने पहली बार मां बनने को लेकर एक इंटरव्यू भी दिया है और जिसमें उन्होंने इस मोमेंट को लेकर कई बातें भी शेयर करी हैं। भारती ने कहा है कि वो चाहती हैं कि उनकी नॉर्मल डिलीवरी हो, क्योंकि उन्हें सिजेरियन डिलीवरी से डर लगता है। उन्होंने कहा, मैंने सुना है कि उसमें बाद में बहुत तकलीफ होती है और मैं एक वर्किंग मदर हूँ, तो मुझे आगे कोई कम्युनिकेशन नहीं चाहिए और इसको लेकर भी मैंने हफ्ते में ही तीन बार योग करना शुरू कर दिया है। मैं डॉक्टर की अन्य सलाह पर भी ध्यान दे रही हूँ ताकि मेरी डिलीवरी नॉर्मल हो सके। आपको बता दें कि भारती ने ही इसको लेकर हर्ष लिम्बाचिया से ही 2017 में ही शादी की थी और इसके बाद कई इंटरव्यू में वो मां बनने की इच्छा जाहिर कर चुकी हैं और शादी के चार साल बाद अब वो मां बनने जा रही हैं, जिसकी वजह से वो बेहद खुश भी नजर आ रही हैं। भारती का कहना है कि वो प्रेगनेंसी के नौवें महीने तक काम करना चाहती रहेंगी।